नमस्कार बच्चों, आपका बारहवीं कक्षा व्यवसाय अध्ययन भाग एक में चौथे अध्याय नियोजन में स्वागत है। बच्चों, इस अध्याय के अधिगम के उद्देश्य इस प्रकार हैं। इस अध्याय के अध्ययन के उपरांत आप नियोजन का अर्थ समझ सकेंगे, नियोजन की विशेषताओं तथा इसके महत्व को जान सकेंगे, नियोजन की सीमाओं को समझ सकेंगे, नियोजन प्रक्रिया में निहित आवश्यक कदमों का विश्लेषण कर सकेंगे तथा विभिन्न प्रकार की योजनाओं की पहचान कर सकेंगे। प्यारे बच्चों, नियोजन प्रबंध का प्रथम एवं सबसे महत्वपूर्ण कार्य है। इससे ही प्रबंध के अन्य कार्य प्रारंभ होते हैं तथा यह प्रबंध का वह कार्य है जिसमें संस्था के लक्ष्यों का निर्धारण करना तथा उन्हें प्राप्त करने हेतु की जाने वाली विभिन्न क्रियाओं का निर्धारण करना शामिल किया जाता है। नियोजन के अंतर्गत किसी कार्य के संबंध में यह निश्चित किया जाता है कि कब, क्या, कैसे और किसके द्वारा किया जाना है। अतः नियोजन को एक चयनात्मक प्रक्रिया के रूप में भी कहा जा सकता है, जो इन सभी प्रश्नों के बारे में निर्णय लेने का कार्य करती है। आइए कुछ परिभाषाओं द्वारा इसका अध्ययन करते हैं। प्रसिद्ध प्रबंध शास्त्री कुंड जोडोनेल के अनुसार क्या करना है, इसे कैसे करना है, कब करना है और किसके द्वारा किया जाना है का पूर्व निर्धारण करना ही नियोजन है। थियो हैमन के अनुसार क्या किया जाना है, इसका पूर्व निर्धारण ही नियोजन कहलाता है। अतः इन परिभाषाओं से स्पष्ट हो जाता है कि नियोजन एक चयनात्मक प्रक्रिया है तथा इसका मुख्य उद्देश्य भविष्य के घटनाक्रम को पूर्वानुमान के आधार पर एक वांछित दिशा प्रदान करना है। बच्चों, आगे बढ़ते हैं और अब नियोजन की विशेषताओं का अध्ययन करते हैं। प्रबंध के कार्य के रूप में नियोजन की प्रकृति तथा क्षेत्र पर प्रकाश डालती नियोजन की कुछ मुख्य विशेषताएँ इस प्रकार हैं। नंबर एक, नियोजन का केंद्र बिंदु लक्ष्य प्राप्ति होता है। किसी भी संस्था का प्राथमिक कार्य नियोजन होता है और नियोजन में ही सर्वप्रथम उद्देश्यों का निर्धारण किया जाता है। उद्देश्यों के अभाव में किसी संगठन की कल्पना भी नहीं की जा सकती। उद्देश्यों के निर्धारण के द्वारा ही नियोजन में उन्हें प्राप्त करने का मार्ग निश्चित किया जाता है। उद्देश्य प्राप्ति को सुनिश्चित करने के लिए यदि आवश्यक हो तो पूर्व निर्धारित मार्गों में परिवर्तन भी किए जा सकते हैं। उदाहरण के लिए, किसी विशेष उद्देश्य की प्राप्ति में यदि कोई बाधा उत्पन्न हो जाए तो उसके लिए सर्वोत्तम वैकल्पिक मार्गों को पहले से ही निर्धारण करना नियोजन के द्वारा ही संभव है। अतः स्पष्ट है, नियोजन उद्देश्य प्राप्ति में सहायक है। नंबर दो, नियोजन प्रबंध का प्राथमिक व सर्वोपरि कार्य है। प्यारे बच्चों, नियोजन प्रत्येक प्रबंधक द्वारा निष्पादित किया जाने वाला प्राथमिक कार्य है तथा नियोजन ही समस्त प्रबंधकीय कार्यों के निष्पादन के लिए आधारभूत ढांचा प्रदान करता है। नियोजन के अभाव में प्रबंध का कोई भी कार्य पूरा नहीं किया जा सकता तथा यह प्रबंध के कार्यों की नींव होता है।
उदाहरण के लिए, एक कंपनी 20 करोड़ वार्षिक बिक्री का उद्देश्य रखती है। इस उद्देश्य की प्राप्ति के लिए उसे दूसरे संबंधित कार्यों जैसे क्रय, विक्रय, उत्पादन, वित्त आदि क्रियाओं का भी निर्धारण करना होगा। इन क्रियाओं के निर्धारण के बाद उसे विभिन्न विभागों में पदों का निर्धारण करना होगा। फिर हर पद में अधिकार एवं उत्तरदायित्व का निर्धारण करना होगा। उसे यह भी निर्धारित करना होगा कि उसे किस विभाग में कितनी मानवीय शक्ति की आवश्यकता है, जिसके आधार पर कर्मचारियों की नियुक्तिकरण, निर्देशन एवं नियंत्रण आदि कार्य किए जाएंगे। अतः स्पष्ट तौर पर कहा जा सकता है कि नियोजन प्रबंध का सर्वप्रथम एवं सर्वोपरि कार्य है। नंबर तीन, नियोजन सर्वव्यापी है। नियोजन कार्य सभी प्रकार के उपक्रमों में उच्च स्तरीय प्रबंध से लेकर निम्न स्तरीय प्रबंध तक सभी स्तरों पर एक समान रूप से आवश्यक होता है, इसलिए इसे सर्वव्यापक कहना अनुचित न होगा। योजना निर्माण प्रत्येक प्रबंधक का सबसे महत्वपूर्ण कार्य होता है, फिर चाहे वो प्रबंधक संस्था का प्रबंध संचालक हो या कारखाने में काम करने वाला कोई पर्यवेक्षक अथवा फोरमैन। उदाहरण के लिए, यदि उच्च स्तरीय प्रबंधक संपूर्ण संस्थान के नियोजन को अपने हाथ में लेते हैं तो मध्य स्तरीय प्रबंधक विभागीय नियोजन करते हैं तथा निम्न स्तर पर दैनिक क्रियाकलापों का नियोजन पर्यवेक्षकों के द्वारा संपन्न किया जाता है। अतः नियोजन सर्वव्यापी है। नंबर चार, नियोजन एक सतत प्रक्रिया है। नियोजन एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। नियोजन में योजना एक विशिष्ट समय के लिए तैयार की जाती हैं, जैसे एक माह के लिए, त्रैमासिक समय के लिए अथवा एक वर्ष के लिए। उस समय के पूर्ण हो जाने पर नई आवश्यकताओं के अनुसार नई योजनाओं का निर्माण करना होता है। अतः नियोजन कभी न समाप्त होने वाली क्रिया है तथा निरंतर चलती रहती है। नंबर पाँच, नियोजन भविष्यवादी है। नियोजन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें भविष्य में क्या किया जाना है, कैसे किया जाना है, कब किया जाना है और किसके द्वारा किया जाना है, इन सभी प्रश्नों के उत्तरों को खोजने का प्रयास किया जाता है। और इन सभी प्रश्नों के उत्तर खोजने में व्यावसायिक पर्यावरण में विद्यमान सामाजिक, आर्थिक, तकनीकी तथा कानूनी पर्यावरण में होने वाले संभावित परिवर्तनों को ध्यान में रखा जाता है। उदाहरण के लिए, यदि एक कंपनी एक नया उत्पाद बाज़ार में उतारने की योजना बना रही है तो उसे ऐसा करते समय ग्राहकों की रुचि, उनकी आर्थिक स्थिति, रीति रिवाजों इत्यादि पर्यावरणीय घटकों को ध्यान में रखकर ही निर्णय लेना होगा। एक दूसरे उदाहरण के तौर पर एक उत्पाद के बिक्री के पूर्वानुमान के अनुसार ही एक व्यावसायिक फर्म अपने उत्पादन तथा वित्तीय योजनाओं को तैयार करती है। अतः स्पष्ट है कि नियोजन भविष्य में आगे देखने की प्रक्रिया है।
नंबर छः, नियोजन में निर्णय लेना शामिल है। नियोजन निश्चित रूप से विभिन्न विकल्पों तथा क्रियाओं में से सर्वोत्तम विकल्प का चुनाव करता है। यदि केवल एक ही संभावित लक्ष्य या एक ही कार्यविधि से कार्य संपन्न होना हो तो नियोजन की कोई आवश्यकता ही नहीं होगी। नियोजन की आवश्यकता केवल उसी समय होती है जब विकल्प उपलब्ध होते हैं तथा प्रत्येक विकल्प के पूर्ण परीक्षण तथा मूल्यांकन करने की आवश्यकता होती है, ताकि उनमें से सर्वोत्तम विकल्प के चुनाव को प्राथमिकता दी जा सके। अतः नियोजन सर्वोत्तम विकल्प को चुनने और अनुपयुक्त को अस्वीकार करने की प्रक्रिया है। इसलिए कहा जा सकता है कि नियोजन में निर्णयन सम्मिलित है। नंबर सात, नियोजन एक मानसिक अभ्यास है। क्योंकि नियोजन का संबंध कुछ करने से पहले सोचने के साथ है, इसलिए इसे एक मानसिक अभ्यास भी कहा जा सकता है। नियोजन में मुख्यतः दूरदर्शिता, कल्पना एवं रचनात्मक चिंतन को शामिल किया जाता है, ताकि भविष्य में किए जाने वाले कार्यों के बारे में सही से निर्णय लिए जा सकें। यह मूलतः करने से पहले सोचने की एक बौद्धिक क्रिया है, जिसमें कब, क्या, कैसे और किसे करना है जैसे महत्वपूर्ण प्रश्नों पर विचार किया जाता है। अतः नियोजन एक मानसिक अभ्यास है। बच्चों, आगे बढ़ते हैं और व्यावसायिक उद्यम के लिए नियोजन के महत्व का अध्ययन करते हैं। नंबर एक, नियोजन निर्देशन प्रदान करता है। नियोजन प्रक्रिया द्वारा संस्था के उद्देश्यों को सरल एवं स्पष्ट शब्दों में परिभाषित किया जाता है, जिसके परिणाम स्वरूप सभी कर्मचारियों को एक ऐसी दिशा मिल जाती है जिसकी ओर सभी के प्रयास केंद्रित हो जाते हैं। इस प्रकार संस्था के मुख्य उद्देश्यों को प्राप्त करने में नियोजन एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। उदाहरण के लिए, माना किसी कंपनी द्वारा बिक्री का एक लक्ष्य निर्धारित किया जाता है। अब सभी अन्य विभाग जैसे क्रय, उत्पादन, वित्त एवं सेवी वर्गीय विभाग अपने अपने उद्देश्यों का निर्धारण करेंगे। इस प्रकार सभी प्रबंधकों का ध्यान अपने अपने उद्देश्यों की पूर्ति की ओर केंद्रित हो जाएगा तथा जब सभी विभाग अपने अपने उद्देश्यों को पूरा कर लेंगे तो बिक्री के लक्ष्य को प्राप्त करना स्वतः ही निश्चित हो जाएगा। अतः नियोजन उद्देश्य निर्धारण व निर्देशन में मुख्य भूमिका निभाता है। नंबर दो, नियोजन अनिश्चितताओं के जोखिम को कम करता है। प्यारे बच्चों, नियोजन सदैव भविष्य के बारे में बात करता है, परंतु भविष्य तो अनिश्चित होता है। प्रबंधक नियोजन द्वारा भविष्य में संभावित परिवर्तनों का अनुमान लगाकर विभिन्न क्रियाओं को अच्छे ढंग से नियोजित करने का प्रयास करते हैं।
इस प्रकार नियोजन भविष्य की अनिश्चितताओं से होने वाले जोखिमों को कम करता है। उदाहरण के तौर पर ग्राहकों की रुचि तथा फैशन आदि में होने वाले परिवर्तन का सही पूर्वानुमान लगाकर एक व्यवसाय उस उत्पाद की बिक्री में होने वाली कमी के जोखिम को लाभकारी अवसरों में बदल सकता है। नंबर तीन, नियोजन अनावश्यक एवं अपव्ययी क्रियाओं की संभावनाओं को कम करता है। नियोजन में यह स्पष्ट होता है कि क्या, कैसे और कब किया जाना है, जिससे व्यवसाय की क्रियाओं में अपव्यय के स्थान पर मितव्ययता आती है। नियोजन संस्था में अनावश्यक क्रियाओं को दूर करके संसाधनों की बर्बादी को भी रोकता है। उदाहरण के लिए, यदि यह निश्चित हो जाए कि किसी विशेष माह में कितनी धनराशि की आवश्यकता होगी तो वित्त प्रबंधक समय पर ही इसकी व्यवस्था कर लेगा, परंतु इस जानकारी के अभाव में वित्त की कमी अथवा अधिकता जैसी स्थितियों में अनावश्यक नकदी अथवा ब्याज की हानि जैसी परिस्थितियों का सामना करना पड़ सकता है, जो कि अपव्यय को बढ़ाते हैं। अतः नियोजन अनावश्यक एवं अपव्ययी क्रियाओं की संभावना को कम करने में सहायता करता है। नंबर चार, नियोजन नवीनतम विचारों को प्रोत्साहित करता है। नियोजन प्रक्रिया में प्रबंधक विभिन्न विकल्पों में से सर्वश्रेष्ठ विकल्प का चयन करता है तथा किसी सर्वश्रेष्ठ विकल्प के लिए उसे विभिन्न विकल्पों की खोज करनी होती है। इस प्रक्रिया में नए नए विचार उसके सामने आते जाते हैं और उसके अध्ययन में जुड़ते चले जाते हैं। इस प्रकार निरंतर अध्ययन द्वारा नियोजन से प्रबंधकों में सोच विचार करने की शक्ति का संचार होता है और उनमें नवीनतम विचारों तथा सृजनात्मकता का विकास होता है। यह नवप्रवर्तन ही व्यवसाय की उन्नति, विकास एवं भविष्य की कार्यवाहियों के लिए एक मार्गदर्शन का काम करता है। नंबर पाँच, नियोजन निर्णय में सहायक है। प्यारे बच्चों, जैसा कि हम पढ़ चुके हैं, नियोजन एक बौद्धिक प्रक्रिया है। आंकड़ों को इकट्ठा करना, विकल्पों की पहचान करना एवं सर्वोत्तम विकल्प का चुनाव करना नियोजन में शामिल होता है। नियोजन लक्ष्यों का निर्धारण करने तथा भविष्य के लिए पूर्वानुमान लगाने जैसे सबसे महत्वपूर्ण कार्य करता है। अतः इस प्रकार नियोजन बुद्धिमत्तापूर्ण निर्णय लेने में सहायता करता है। नंबर छः, नियोजन नियंत्रण के मानकों का निर्धारण करता है। किसी संस्था में नियोजन कर्मचारियों के कार्यों का मूल्यांकन करने के लिए प्रमाप निर्धारित करता है और इन प्रमापों के द्वारा ही कर्मचारियों द्वारा किए गए वास्तविक कार्यों का मिलान किया जाता है। यदि वास्तविक कार्य प्रमापों के अनुसार नहीं पाए जाते हैं तो सुधारात्मक कार्यवाही की जाती है। अतः इस प्रकार नियोजन प्रभावी नियंत्रण में मदद करता है।
बच्चों, वास्तविकता तो ये है कि नियोजन को आधार बनाए बिना नियंत्रण करने का कोई तरीका ही नहीं है। व्यवहारिकता में नियोजन और नियंत्रण एक दूसरे से अलग नहीं किए जा सकते। उदाहरण के लिए, एक श्रमिक के लिए एक दिन में दस इकाइयों का उत्पादन करना निश्चित किया जाता है, परंतु वह वास्तव में केवल आठ इकाइयों का ही उत्पादन करता है। इस प्रकार दो इकाइयों के ऋणात्मक विचलन के लिए उस श्रमिक को उत्तरदायी ठहराया जाएगा। इस प्रकार नियोजन के अभाव में वास्तविक कार्यों के प्रमापित कार्यों से तुलना संभव ही नहीं हो सकती तथा नियंत्रण भी संभव नहीं हो सकता। प्यारे बच्चों, हम यह देख चुके हैं कि नियोजन व्यावसायिक संस्थाओं के लिए कितना आवश्यक है। कुछ लोगों का मत है कि नियोजन भविष्य के बारे में पूर्व अनुमानों पर आधारित होता है और भविष्य में तो कुछ भी निश्चित नहीं होता, इसलिए नियोजन का कोई खास महत्व ही नहीं है। परंतु ऐसा नहीं है। वास्तव में इस प्रकार की विचारधारा नियोजन में उपस्थित इसकी सीमाओं और कठिनाइयों की ओर इशारा करती है। अगर प्रबंधक को नियोजन को सफल एवं उद्देश्यपूर्ण बनाना है तो उसे नियोजन की इन कठिनाइयों अथवा सीमाओं को भली भांति जानना होगा। यह सीमाएँ इस प्रकार हैं। नंबर एक, नियोजन दृढ़ता अथवा अलोचकता पैदा करता है। हालाँकि नियोजन में लोचशीलता की विशेषता विद्यमान होती है, परंतु फिर भी आवश्यकता पड़ने पर इसमें केवल छोटे परिवर्तन ही संभव हो पाते हैं। कई बार बदलती परिस्थितियों के अनुसार योजनाओं में वांछित बड़े स्तर पर परिवर्तन करना इसमें संभव नहीं हो पाता। नियोजन में सीमित लोचकता के लिए आंतरिक और बाह्य दोनों ही तत्व उत्तरदायी होते हैं। आंतरिक अलोचकता में संस्था के उद्देश्य, नीतियाँ, कार्यविधियाँ, नियम आदि उत्तरदायी होते हैं, जबकि व्यावसायिक पर्यावरण के बाहरी आयामों में राजनैतिक, आर्थिक, तकनीकी, सामाजिक तथा प्रतियोगी पर्यावरण से संबंधित तत्वों को शामिल किया जाता है। इस प्रकार नियोजन में सीमित लोचशीलता की वजह से संस्था को हानियों का सामना भी करना पड़ सकता है। नंबर दो, नियोजन परिवर्तनशील वातावरण में काम नहीं करता। प्यारे बच्चों, नियोजन भविष्य के बारे में किए गए पूर्वानुमानों पर आधारित होता है और क्योंकि भविष्य अनिश्चित है, इसलिए पूर्वानुमान प्रायः पूर्ण रूप से सही नहीं हो पाते। जैसे कि हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं, व्यावसायिक पर्यावरण परिवर्तनशील होता है और अनेक आयामों से लगातार प्रभावित होता रहता है। कई बार यह परिवर्तन उद्यमी के आशाओं के विपरीत होते हैं और योजनाओं की असफलता का कारण बनते हैं। उदाहरण के लिए, यदि एक कंपनी यह पूर्वानुमान लगाकर चलती है कि वर्तमान परिस्थितियों के अनुसार सरकार शीघ्र ही किसी विशेष उत्पाद के निर्यात खोल देगी और इसी उम्मीद से वह उसका उत्पादन प्रारंभ कर देता है, परंतु किन्हीं कारणों से सरकार द्वारा आयात नहीं खोलने से उसे कई गुना ज़्यादा हानियों का सामना करना पड़ता है। अतः कई बार अति परिवर्तनशील वातावरण में नियोजन सफलतापूर्वक कार्य नहीं कर पाता। नंबर तीन, नियोजन रचनात्मकता को कम करता है। प्यारे बच्चों, नियोजन क्योंकि भविष्य की क्रियाओं का पहले से ही निर्धारण कर देता है, इसके कारण प्रबंधकों की पहल क्षमता और सृजनात्मकता पर एक प्रकार से रोक लग जाती है, जिसे नवीन उपायों को खोजने के लिए उनके उत्साह में कमी आ जाती है। योजनाएँ प्रायः उच्च स्तरीय प्रबंधकों के द्वारा बनाई जाती हैं तथा अन्य सदस्य इन योजनाओं को क्रियान्वित करते हैं। इसमें मध्य स्तरीय प्रबंध तथा निम्न स्तरीय प्रबंध अपनी इच्छा अनुसार कोई भी कार्य करने के लिए स्वतंत्र नहीं होते। परिणाम स्वरूप उनके विचारों की रचनात्मकता दबी रह जाती है। इसके संबंध में प्रसिद्ध प्रबंध शास्त्री जॉर्ज आर टेरी ने तो यहाँ तक कहा है कि नियोजन कर्मचारियों की पहल क्षमता का गला घोंट देता है और वह उनको लोचहीन ढंग से काम करने के लिए मजबूर करता है। अतः स्पष्ट है कि कुछ हद तक नियोजन रचनात्मकता को कम करता है। नंबर चार, नियोजन करने में अधिक लागतें आती हैं। योजनाओं का निर्माण एक खर्चीली प्रक्रिया है। इसमें समय, श्रम एवं धन का व्यय होता है। नियोजन शब्द जितना छोटा है, इसकी प्रक्रिया उतनी ही बड़ी है। नियोजन की इस लंबी प्रक्रिया में अनेक प्रबंध सूचनाएँ एकत्रित करने, उनका विश्लेषण करने और उनके अनुसार पूर्वानुमान लगाने और संसाधनों को जुटाने में अधिक समय, धन और श्रम की आवश्यकता होती है। यदि नियोजन को पर्याप्त समय ना दिया जाए तो प्रबंधकों के द्वारा लिए गए निर्णय अव्यवहारिक तथा गलत सिद्ध हो सकते हैं। इसलिए यह समय, श्रम, धन की प्रचुरता के बाद ही उपयोगी हो सकती है। अतः नियोजन में अधिक लागतें आती हैं। नंबर पाँच, नियोजन समय नष्ट करने वाली प्रक्रिया है। नियोजन एक लंबी प्रक्रिया है। उद्देश्यों को निर्धारित करने, आंकड़ों को एकत्रित करने, आंकड़ों का विश्लेषण करने तथा विकल्पों का चुनाव करने में काफ़ी समय लग जाता है। यदि परिस्थितियों के अनुसार तत्काल निर्णय लेना आवश्यक हो तो नियोजन की प्रक्रिया द्वारा निर्धारित मार्ग से यह लगभग असंभव होगा। तत्काल निर्णय लेने की स्थिति में यदि एक प्रबंधक नियोजन करने में जुट जाएगा, तब हो सकता है कि उपस्थित समस्या और अधिक गंभीर रूप धारण कर ले तथा लाभ के अवसर हानियों में बदल जाएँ। अतः नियोजन में अधिक समय लगने के कारण कार्यवाही में देरी होती है। नंबर छः, नियोजन सफलता का आश्वासन नहीं है। कई बार प्रबंधक पहले की जांची एवं परखी गई सफल योजनाओं पर अत्यधिक भरोसा कर बैठते हैं, परंतु यह हमेशा उचित नहीं होता कि कोई योजना जो पहले सफल हो चुकी है वह आगे भी सफल हो जाएगी।
कई बार पर्यावरणीय तत्वों अथवा व्यवसाय की आंतरिक नीतियों अथवा दशाओं के कारण योजनाओं के क्रियान्वयन की दिशाओं में अंतर आ जाता है। इसी वजह से कई बार प्रबंधक योजनाओं की सफलता से आश्वस्त होकर कार्य में लापरवाही बरतने लग जाते हैं, जिसके विपरीत परिणाम संस्था को भुगतने पड़ते हैं। अतः हम कह सकते हैं कि नियोजन कर लेने मात्र से ही सफलता सुनिश्चित नहीं हो जाती, बल्कि इसके लिए अनेक अन्य प्रयास भी करने पड़ते हैं। प्यारे बच्चों, नियोजन की इन सीमाओं के अध्ययन कर लेने मात्र से यह निष्कर्ष नहीं निकाला जा सकता कि नियोजन अनावश्यक एवं अत्यंत खर्चीली पद्धति है जिसे केवल बड़ी संस्थाएं ही सहन कर सकती हैं। यह वास्तविकता के विपरीत है। प्रबंध के इस महत्वपूर्ण कार्य को अगर सही प्रकार से किया जाए तो यह किसी संस्था के लिए वरदान से कम नहीं है। अतः प्रश्न यह नहीं है कि योजनाएं बनाई जाएं अथवा नहीं, बल्कि प्रश्न यह है कि इन्हें अच्छे ढंग से कैसे बनाया जाए। दरअसल नियोजन के मार्ग में आने वाली इन सभी कठिनाइयों अथवा सीमाओं को दूर करके ही इसे प्रभावपूर्ण बनाया जा सकता है। प्यारे बच्चों, आज की कक्षा में हमने नियोजन के अर्थ, परिभाषाओं, विशेषताओं, महत्व और सीमाओं का अध्ययन किया। बच्चों, गृह कार्य के रूप में आप एक स्थानीय छोटे व्यवसाय के प्रबंधक का साक्षात्कार लीजिए एवं उनसे योजनाओं में उत्पन्न होने वाली विभिन्न बाधाओं अथवा सीमाओं की जानकारी लीजिए तथा उन्हें अपनी नोटबुक में नोट कीजिए। आप उनके उत्तरों की तुलना इस अध्याय से प्राप्त ज्ञान के आधार पर कर सकते हैं। हाँ तो बच्चों, अगली कक्षा में हम नियोजन की प्रक्रिया एवं नियोजन के विभिन्न प्रकारों का विस्तार से अध्ययन करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।